Friends, today we are going to discuss about the poem From Homecoming. From Homecoming जिसके पोइट है r parthasarathy. इनका जन्म तमिलनाडु में 1934 में हुआ था और इनकी एजुकेशन बॉम्बे यूनिवर्सिटी में इन्होंने MA English की डिग्री ली थी। उसके बाद ये अब्रॉड चले गए थे। 1963 में इन्होंने लीड्स यूनिवर्सिटी में अपनी फर्दर स्टडी की थी। मेजर पब्लिकेशन इनकी थी रफ पैसेज 1977 में पब्लिश हुई थी। उसके बाद जो उन्हें अवार्ड्स मिले थे वो थे साहित्य अकेडमी ट्रांसलेशन प्राइज। ये किसके लिए मिला था उन्हें? 1995 में उनकी जो ट्रांसलेशन थी 5th century Tamil epic the tale of Anklet and epic of South India in England in 1993, इसके लिए उन्हें साहित्य अकेडमी ट्रांसलेशन प्राइज मिला था 1995 में। अब आते हैं हम पोएम के बारे में। पोएम किसके बारे में है? Homecoming portrays a picture of author's native language Tamil Nadu as he returns after living abroad. उसमें क्या है कि वो काफी टाइम अब्रॉड रहकर आए थे पोएट, तो अब उन्हें ऐसे लग रहा था कि जैसे जो उनकी जो नेटिव लैंग्वेज है, जो तमिल है, वो अब पहले जैसी नहीं रही है। उन्हें ऐसा लग रहा था कि जैसे उस पर काफी फॉरेन टच आ गया है, उसके ऊपर जो है काफी जो उनकी जो लैंग्वेज थी जो कि बहुत ही पुरखों से चली आ रही थी, बहुत ही अच्छी उसमें भावनाएं थी, इमोशंस थे, उस पर अब जो है एक उन्हें एलियन के जैसे, वो खुद की ही लैंग्वेज उन्हें एलियन के जैसे लग रही थी। जो उनका रिच नेटिव कल्चर था, जो उनके ऊपर काफी उनका प्रभाव रहा है सारी जिंदगी, अब उन्हें वो प्रभाव काफी कम होता हुआ दिखाई दे रहा था। उनकी लैंग्वेज ऐसा लग रहा था कि जैसे चेंज में है, चेंज में रहकर वो ऐसे लग रहा था कि जैसे स्टम्बल, जैसे कि लड़खड़ा रहे हैं, उन्हें ऐसा लग रहा था। और उसके ऊपर जो है अब उसकी जो लैंग्वेज है वो उसको यूज बहुत ही कम किया जा रहा था। कहीं भी कमर्शियल्स में, मीडियाज में, कहीं पर भी अब ज़्यादातर इंग्लिश लैंग्वेज ही यूज की जा रही थी। इसलिए उन्हें ऐसा लग रहा था कि तमिल लैंग्वेज जो है ये एक डेड एनिमल, मरे हुए एक एनिमल के जैसे उन्हें लग रही थी। अब हम आते हैं अपनी पोएम की तरफ। पोएम में पोएट ने पर्सोना यूज किया है। Persona is a voice chosen by the author for a particular artistic purpose. Persona एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है मास्क। इसका ऑथर पोएट्स यूज करते हैं जब वो अपनी बात किसी और के थ्रू कुछ और बनकर अपनी बात को बताते हैं, तब वो पर्सोना यूज करते हैं। इसमें पोएट ने सेल्फ क्रिटिसिज्म, खुद की ही आलोचना करते हुए पोएट क्या कहते हैं, I am no longer myself as I watch the evening blur the traffic to a pair of obese headlights. Blur का मतलब धुंधला और ओबीज का मतलब मोटा। वो कहते हैं कि अब मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे मैं खुद ही खुद का नहीं हूँ। वो कह रहे हैं कि जब मैं वापस आ रहा हूँ अपने घर की तरफ, सब कुछ ब्लर, धुंधला धुंधला दिखाई दे रहा है। क्यों? क्योंकि ट्रैफिक बहुत ज्यादा हो गया है, गाड़ियां बहुत ज्यादा हो गई हैं, हर तरफ जो हेडलाइट्स है, जो ओबीज हेडलाइट्स है, मोटी मोटी हेडलाइट्स है गाड़ियों की, बस वही दिखाई दे रही है। हर तरफ धुंधला धुंधला और जो है ट्रैफिक ही दिखाई दे रहा है, तो मुझे कुछ भी क्लियर नहीं दिखाई दे रहा है। I return home tired, my face pressed against the window of expectation. कह रहे कि जब मैं घर वापस आया, मुझे मेरी जो एक्सपेक्टेशंस थी, मैं जब आया अब्रोड से वापस, मुझे तो ये एक्सपेक्ट था कि मेरी जो लैंग्वेज है वो और ज़्यादा रिच हो गई होगी, उसकी यूसेज जो है वो वैसे ही होती होगी, लेकिन अब जो मेरी एक्सपेक्टेशंस है वो बिल्कुल ही ख़त्म होती जा रही हैं। बिल्कुल जैसे कि हमारा जो सिर है, हमारा जो फेस है वो प्रेस हो जाता है कार की विंडो की तरफ, वैसा ही मुझे भी अपने आप को प्रेस्ड मैं खुद को फील कर रहा हूँ। क्यों? क्योंकि मेरी जो अपनी लैंग्वेज है, जो रिच तमिल लैंग्वेज है, अब उसका जो यूज है वो बिल्कुल ही खत्म होता जा रहा है, सिर्फ हर तरफ इंग्लिश लैंग्वेज ही दिखाई दे रही है। I climbed the steps to my flat only to trip over the mat outside the door. वो कह रहे कि मैं जैसे जैसे सीढ़ियाँ चढ़ता गया अपने फ्लैट की तरफ, तो मुझे ऐसा लग रहा था ट्रिप ओवर मतलब गिर जाना, जैसे कि मैं मैट से लड़खड़ाकर नीचे ही गिर जाऊंगा। घर के बाहर खड़ा था और मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे मैं नीचे ही गिर जाऊंगा। The key goes to sleep in my palm. Palm हथेली। कह रहे कि जो मेरी चाबी थी मैं उसको ढूंढ रहा था, वो मेरी हथेली में ही थी, लेकिन ऐसा लग रहा था कि जैसे वो सो गई है। जो मेरी तमिल लैंग्वेज जो कि एक इफेक्चुअल की थी, रिच कल्चर को जो खोलती थी, वो अब कहीं खो गई है, वो कहीं अब सो गई है। अब हर तरफ इंग्लिश चेन्स ही दिखाई दे रही हैं। I fear I have bungled again, that last refinement of speech terrifies me. Bungled का मतलब है अस्त व्यस्त हो जाना और रिफाइनमेंट का मतलब है इम्प्योरिटीज को निकाल देना, विषैले पदार्थ को निकाल देना। वो कह रहे कि मेरी सारी लैंग्वेज अस्त व्यस्त हो गई है। इसमें क्या है कि जो चेंजेस हो रही हैं तमिल लैंग्वेज में, कि उसमें तमिल लैंग्वेज बिल्कुल ही कम होती जा रही है, उसमें रिफाइनमेंट्स होती जा रही हैं और उसकी जगह इंग्लिश जो है वो लेती जा रही है। The balloon of poetry has grown red in the face with repeated blowing. यहाँ पर बैलून उन्होंने यूज किया है कि बैलून में जैसे होता है कि वो भरा होता है, देखने में तो वो बहुत बड़ा होता है, लेकिन उसमें सिर्फ ही हवाई भरी होती है। लेकिन लगातार बैलून को फुलाने से, लगातार उसको भरने से मेरा फेस जो है वो रेड हो गया है। लगातार जैसे वो इंग्लिश लैंग्वेज को यूज करने से लगातार अब क्या है, चारों तरफ इंग्लिश ही इंग्लिश दिखाई दे रही है, अब तमिल लैंग्वेज जो है वो कहीं दिखाई ही नहीं दे रही। For scriptures I therefore recommend the humble newspaper. Scripture ग्रंथ, वो कह रहे कि मैं इसलिए क्या रेकमेंड करता हूँ, मैं क्या जो है वो बताता हूँ कि अब कि मीडिया, कमर्शियल्स इन सब को देखने की बजाय मेरी हम्बल रिक्वेस्ट, एक विनम्र प्रार्थना है कि आप न्यूज़पेपर्स पढ़ो, उसमें फिर भी हमारी लैंग्वेज यूज की जा रही है, उसमें फिर भी बताया जा रहा है कि हमारी तमिल लैंग्वेज कितनी ज़्यादा जो है वो वास्ट है, कितनी अच्छी वेल कल्चर्ड है।
I find my prayers occasionally answered there. वो कह रहे कि मेरी जो प्रार्थनाएं हैं मुझे ऐसा लगता है कि अक्सर ही उसका जवाब मुझे न्यूज़पेपर्स में मिलता है। I shall perhaps go on. वो कह रहे कि अब मुझे जो है आगे बढ़ना ही होगा। अब ये नहीं है कि यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज यूज हो रही है तो मुझे अब रुक जाना चाहिए, मुझे आगे बढ़ना ही होगा। Like this unmindful of the day melting into the night. जैसे कि अनमाइंडफुल बेफिक्री, जैसे कि पहले दिन होता है, दिन के बाद दोपहर होती है, दोपहर के बाद रात होती है, रात के बाद फिर से दिन हो जाता है। जिस तरह से नेचर अपना काम करता ही जा रहा है, जैसे कुदरती तौर पर सब कुछ अपने आप होता ही जा रहा है, होता ही रहता है, वैसे ही मुझे भी आगे बढ़ना होगा। My heart I have turned inside out. मेरा दिल जो है वो अंदर से बाहर आ गया है। मुझे अब पता चल गया है कि किस तरह से मुझे भी आगे बढ़ना होगा, मुझे भी जो है जो कुछ भी हो रहा है उसको एक्सेप्ट करना होगा। Hereafter I should be content. मुझे इसी में ही अब संतुष्ट होना होगा। I think to go through life with small change of uncertainties. कह रहे कि मुझे यहीं पर संतुष्ट होना होगा, मुझे ये देखना होगा कि आगे मेरी जिंदगी का मकसद क्या है, मैं किस तरह से आगे जिंदगी को जी सकता हूँ, किस तरह से इसी में ही मैं संतुष्ट हो सकता हूँ, अब इसका क्या सोल्यूशन हो सकता है। वो कह रहे कि मुझे अपनी लाइफ में थोड़े छोटे मोटे चेंज करने होंगे। जिंदगी में बहुत कुछ अनिश्चित होता है, तो मुझे अब उसको देखकर समझकर आगे बढ़ना होगा, ये देखना होगा कि कैसे मुझे जो है अपनी जिंदगी में और आगे बढ़ना है और इसको और ग्रो करना है। सो फ्रेंड्स, यहीं पर हमारी पोएम खत्म होती है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें और हमारे चैनल English Prowess को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.